नमस्कार दोस्तों आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ मेरे यूट्यूब चैनल गरेलू नुस्के में दोस्तों आया हूँ आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि फिटकरी का यह टुकड़ा जिन्दगी बर पैसे की परेशानी को खतम करेगा जियां दोस्तों फिटकरी एक वाश्यदी होने के साथ साथ चमतकारी चीज भी है जो आपकी धनकी समस्या को हल करने में आपकी हल करती है दोस्तों तंतर शास्त्र में कुछ ऐसी बातों का जिक्र किया गया है कि व्यक्ति बहुँ जल्दी धनवान बन सकता है और जीवन में धन की कमी नहीं रहती सोभाग्ये से उसे इतना पैसा मिलता है कि वह दोबारा कभी भी धन की कमी को मैसूस नहीं कर पाता धन का स्वामी हमेशा के लिए बना रहता है और दुरुभाग्ये को सोभाग्ये में बदलने के लिए फिटक्री अपना प्रभाव दिखाती है और आपको धनवान बना कर रखती है अगर आप भी ऐसा चाते हैं तो चलिए देर किस बात की वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर भी जरूर क्लिक करें और साथ में लगे गंटे के निशान पर भी जरूर क्लिक करें ताकि आपको मेरी नई वीडियो की जानकारी सही समय पर मिल सके और आप वीडियो को देख पाएं दोस्तों फिटकरी को तंतर शास्तर में बेहद खास माना गया है एक फिटकरी का टुकड़ा और एक काली मिर्ज इलाइची काली इलाइची लेकर इसके उपर से साथ बार अगरवत्ती को गुमा दे और उसके बाद इसे किसी कागज में लपेट कर इसे घर की तिजोरी में रख दे और मा लक्ष्मी के सामने धनकी कामना को कह दे और आरती वंदना करके अगले दिन किसी भी गरीब व्यक्ति को एक किलो चावल के साथ 21 रूपए जरूर दान कर दे इस प्रकार जिंदिगी भर के लिए पैसे की परेशानी आपकी खतम होगी और 100 परसेंट आप इस परेशानी से मुक्ती पालेंगे दोस्तों अगली उपाई में फिटकरी के साथ अगर किसी चीज को दान किया जाए तो आपको अपार धन का मालिक बना सकती है इसके लिए आप एक फिटकरी का छोटा सा टुकडा ले लें एक किलो काली उड़द की डाल ले लें और उसमें एक रुपे का सिक्का 20 रुपई के नोट के साथ रख दें और एक फिटकरी का छोटा सा टुकडा इसमें डाल दें और उसके बाद यह दाल किसी गरीब व्यक् को दान करते वक्त धन की कामना को कह दें और उसके बाद दाल में से एक रुपय का सिक्का और फिटकरी का फिटकरी को निकाल कर उसे अपने पास रख ले और घर आकर इन दोनों चीजों को गर की तिजोरी में रख दें इस प्रकार धन की कमी आपकी दूर होगी आपकी परेशानी खत्म होगी और आप अपार धन के मालिक बन पाएंगे दूस्तों अगले उपाई में एक छोटा सा फिटकरी का टुकडा और ग्यारा या इक्तिस रुपाई लेकर इन दोनों को पीपल के पेड के नीचे रखाएं ऐसा करना आपको धन की कमी से परेशानी नहीं होना पड़ेगा और आप जीवन में धन की धन पासकेंगे और जीवन में पैसे की कमी को आप भूल जाएंगे क्योंकि यह इतने शक्तिशाली उपाई हैं जिनको करके आप हमेशा के लिए अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही कल फिर मैं कुछ नहीं नुस्खे कुछ नहीं हो पाई लेकर आऊंगा तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू